यूपी बोर्ड परीक्षा 2024 की तैयारी के लिए प्रीवियस ईयर 2019 का पेपर लेकर के आए हैं 348 एफ एस। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, एक ही पादप के एक ही पुष्प के परागकणों का दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्रों तक का स्थानांतरण कहलाता है। एक पौधा है, एक पौधा है और एक पौधे में कई सारे पुष्प लगे हैं, तो एक पुष्प के परागकण निकलकर उसी पौधे के किसी पुष्प के वर्तिकाग्र तक जाते हैं, तो क्या कहा जाता है? तो इसे सजात पुष्पी कहा जाता है, सजात पुष्पी परागण। तो ये दूसरा वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। और जब एक पुष्प के परागकण निकलकर किसी दूसरे पुष्प के, दूसरे पौधे के पुष्प के वर्तिकाग्र तक जाते हैं तो उसे पर परागण कहा जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अनुकूली विकिरण का उदाहरण नहीं है? तो इसमें ऑप्शन से होगा तीसरा, जलीय स्तनी अनुकूली विकिरण का उदाहरण नहीं है। अगर आप लोग अनुकूली विकिरण पर फुल वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल में अपलोडेड है, चित्र सहित बहुत ही आसान भाषा में समझाया है, जाकर के देख सकते हैं। फिर अगला है, प्रतिबंधन अंतः न्यूक्लियेज का उपयोग अनुवांशिक इंजीनियरिंग में निम्नलिखित में से किस अणु को बनाने में किया जाता है? किस अणु को बनाने में? तो डीएनए के पुनर्योजन अणु को बनाने में किया जाता है। और जो प्रतिबंधन अंतः न्यूक्लियेज है इसे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम या फिर आणविक कैंची के नाम से भी जाना जाता है। अगर आप लोग रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम या फिर आणविक कैंची पर वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल में अपलोडेड है, चित्र सहित बहुत ही आसान भाषा में समझाया है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिर अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक प्रारूपी आवृतबीजी भ्रूण कोश परिपक्व होने पर होता है। एक प्रारूपी आवृतबीजी भ्रूण कोश परिपक्व होने पर क्या होता है? तो इसमें देखिए आंसर सही होगा तीसरा, आठ न्यूक्लियस होते हैं और सात कोशिकाएं होती हैं उसके अंदर। आठ न्यूक्लियस होते हैं और सात कोशिकाएं होती हैं। तीन इधर हैं, तीन इधर हैं, छह और एक सात कोशिकाएं हो गई और आठ न्यूक्लियस दो इसमें होते हैं, बाकी तीन तीन छह इधर हो गए। इस तरह से आठ न्यूक्लियस और सात कोशिकाएं होती हैं। फिर अगला है दो नंबर का क्वेश्चन, किन्हीं दो कायिक प्रवर्ध के नाम लिखिए। तो देखिए इसमें जितने में स्टार लगा है ये इस बार कोर्स से हटा दिया गया है, तो ये कोर्स में नहीं है। फिलहाल आपको बता दें कायिक प्रवर्धन के नाम अगर कहा जाए तो प्रकंद होता है, घन कंद होता है, कंद होता है, ऐसे सब कायिक प्रवर्धक के नाम होते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, मानव में 21वें क्रोमोसोम की त्रिसूत्रता या एक अतिरिक्त प्रति के कारण कौन सा विकार उत्पन्न हो जाता है? 21वें क्रोमोसोम में विकार हुआ है तो ये डाउन सिंड्रोम होगा, डाउन सिंड्रोम। और इसकी खोज किसने की थी? तो लैंगडन डाउन ने की थी, और अपने ही नाम पर इन्होंने इस सिंड्रोम का नाम क्या रखा? डाउन सिंड्रोम रख दिया। 21वें गुणसूत्र में ट्राइसोमी के कारण होता है, यानी जो 21 नंबर का गुणसूत्र है उसमें दो की जगह पर तीन गुणसूत्र हो जाते हैं, तो कुल मिलाकर के इसमें सैंतालीस गुणसूत्र हो जाते हैं, इसलिए ये विकार उत्पन्न हो जाता है डाउन सिंड्रोम वाला। और इसमें व्यक्ति का जो चेहरा होता है वो मंगोलों जैसा हो जाता है, मंगोलों जैसा चेहरा हो जाता है, इसीलिए इसे मंगोलियाई जड़ता भी या मंगोलियाई जड़ बुद्धता भी कहा जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है, आभासी फलों के कोई दो उदाहरण लिखिए। देखिए, आभासी फल या मिथ्या फल यानी झूठे फल कहा गया है, तो चाहे आभासी फल कहो, आभासी फल कहो, चाहे मिथ्या फल कहो, मिथ्या फल, चाहे असत्य फल कहो, असत्य फल, ये सभी कूट फल ही होते हैं। और कूट फल या मिथ्या फल या आभासी फल या असत्य फल वह फल होते हैं जिनका विकास अंडाशय से ना हो। ऐसे फल, ऐसे फल जिनका विकास, जिनका विकास अंडाशय से नहीं होता है या अंडाशय से ना होकर पुष्प के अन्य भागों से हो जाता है, तो उसे ही आभासी फल या मिथ्या फल या असत्य फल या कूट फल कहा जाता है। जैसे सेब, सेब का विकास कहाँ से होता है? तो पुष्पासन से हो जाता है। सेब है, अनानास है, नाशपाती है, स्ट्रॉबेरी है, ये सब क्या होते हैं? मिथ्या फल होते हैं, झूठे फल होते हैं या आभासी फल होते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, डीएनए को केंद्रक में मिलने वाले अम्लीय पदार्थ के रूप में सर्वप्रथम किसने पहचान किया था? तो फ्रेडरिक माइसर ने। फ्रेडरिक माइसर वैज्ञानिक जो थे, इन्होंने सन अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में खोजा था। फिर अगला क्वेश्चन है, किन्हीं दो बाह्य ओस्मी प्राणी के नाम लिखिए। देखिए स्टार लगा हुआ है तो ये कोर्स से इस बार हटा हुआ है। जो बाह्य ओस्मी प्राणी के नाम पूछा गया आपको बता दें, बाह्य ओस्मी होते हैं उन्हें एक्टोथर्मल कहा जाता है। बाह्य ओस्मी का मतलब क्या है? एक्टोथर्मल एनिमल होते हैं। जैसे मेढक है, और सरीसृप वर्ग के जो प्राणी होते हैं वो सब बाह्य या एक्टोथर्मल होते हैं। तीन नंबर का पहला है, यदि अनुलेखन इकाई में कूट लेखन रज्जु के अनुक्रम को निम्नवत लिखा जाए तो इतना दिया गया है, तो दूत आरएनए के अनुक्रम, आरएनए के अनुक्रम को कहा गया है, आरएनए के अनुक्रम को। तो देखिए यहाँ A T G C, A T G C है, फिर ए टी जी सी है, फिर ए टी जी सी है, ए टी जी सी ये दे रखा है, कई बार दे रखा है। और कहा गया कि आरएनए के अनुक्रम को पहचानिए, इसका अनुक्रम लिखिए कहा गया है, तो इसका हो जाएगा यू ए सी जी। अब जितनी बार ए टी जी सी है वहां पर क्या लिखेंगे, U A C G, U A C G. हर हर जगह पर ए टी सी जी है तो यू ए सी जी, फिर ऐसे ही U A C G, U A C G सभी कर देंगे। इस तरह से अनुक्रम पूरा हो जाएगा। क्योंकि आरएनए है, आरएनए में क्या होता है कि जहां पर थायमीन है वहां पर थायमीन की जगह पर यूरेसिल पाया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है, किन्हीं दो कवक प्रजातियों तथा उनसे उत्पादित प्रतिजैविकों के नाम लिखिए। कवक प्रजाति और प्रतिजैविक के नाम जो उनसे उत्पन्न होते हैं। पेनिसिलियम, पेनिसिलियम है और इससे पेनिसिलिन उत्पन्न होती है, पेनिसिलिन नामक एंटीबायोटिक उत्पन्न होती है। एक प्रतिजैविक ये हो गया। प्रतिजैविक का मतलब होता है एंटीबायोटिक दवाएं। तो जो पेनिसिलियम कवक है इससे पेनिसिलिन नामक दवाई बनाई जाती है। और ऐसे ही जो म्यूकर होता है, म्यूकर से रेमाइसिन बनाई जाती है, रेमाइसिन। तो दो कहा था, दो हो गया। फिर अगला है, एक आर्किड पौधा आम के पेड़ की शाखा पर उग रहा है, दोनों के बीच पारस्परिक क्रिया का वर्णन आप कैसे करेंगे? आपको बता दें, जो आर्किड का पौधा होता है, आर्किड और आम के पेड़ के बीच, पेड़ के बीच जो संबंध है वो सहभोजिता का संबंध होता है। सहभोजिता, आर्किड और आम के पेड़ के जो शाखा होती है उसके बीच में सहभोजिता का संबंध होता है। और सहभोजिता में वास्तव में होता क्या है कि जो इसमें आर्किड होता है, आर्किड को तो लाभ हो जाता है, लेकिन जो पेड़ है उसको ना तो कोई लाभ होता है ना हानि। पेड़ को ना लाभ होता है और ना ही हानि होती है। मतलब सहभोजिता में क्या होता है कि एक सहभागी का लाभ होता है लेकिन दूसरे का ना तो हानि होती है ना ही लाभ होता है। तो उसी आधार पर आर्किड और आम के पेड़ के बीच सहभोजिता होती है। आर्किड को तो लाभ होता है लेकिन पेड़ की ना तो लाभ होती है ना ही हानि होती है। फिर अगला है, न्यूक्लियोसोम का नामांकित चित्र बनाइए तथा इससे संबंधित प्रोटीन का नाम लिखिए। देखिए न्यूक्लियोसोम की संरचना हमारे चैनल में अपलोडेड है, फिलहाल हम जल्दी से आपको बनाकर दिखा देते हैं। देखिए इस तरह से आप बना सकते हैं एक अंडाकार संरचना बनाइए, अष्टक जैसी, और इसमें इस तरह से आप घुमा दीजिए दर्द थोड़ा सा, और यहाँ से लाकर यहाँ से ये वाला इधर घूमेगा, यहाँ से गया और ये घूम करके पीछे से इधर से निकलेगा यहाँ से, और इसको यहाँ से बाइंड कर देंगे। तो ये क्या है, ये डीएनए हो जाएगा, ये हिस्टोन प्रोटीन हो जाएगी। तो इसमें हिस्टोन प्रोटीन होती है। इन्होंने कहा था कि संबंधित प्रोटीन का नाम तो हिस्टोन प्रोटीन होती है। तो इस तरह से चित्र बन जाएगा। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से वीडियो को देखिए। फिर अगला क्वेश्चन है, ऊर्जा का एक आदर्श पिरामिड चित्र बनाइए। ऊर्जा पिरामिड सदैव खड़ी अवस्था में क्यों होता है? इस तरह से एक ऊर्जा का पिरामिड बनाएंगे और ऊर्जा का जो पिरामिड होता है इसमें सबसे नीचे तल पर यानी प्राथमिक तल पर जो उत्पादक होते हैं, उत्पादक, और उत्पादक होते कौन से? हरे पादप होते हैं। हरे पादप सूर्य के प्रकाश के द्वारा भोजन का निर्माण स्वयं कर लेते हैं, इसलिए उत्पादक या स्वपोषी कहलाते हैं। और इसके बाद जो हरे पादप हैं इनको खाया किसने? तो हिरण ने खाया। तो ये क्या हो गए? प्राथमिक उपभोक्ता हो गए, प्राथमिक उपभोक्ता हो गए ये हिरण। और फिर हिरण को किसने खाया? तो भेड़िया खा गया। भेड़िया क्या हो गया? द्वितीयक उपभोक्ता हो गया, द्वितीयक उपभोक्ता। और भेड़िया को किसने खाया? शेर ने खा गया। तो शेर क्या हुआ? तृतीयक उपभोक्ता हो गया। आप आपको बता दें, मान लीजिए जो हरे पादप थे इनके पास एक हजार जूल ऊर्जा थी, हरे पादप के पास एक हजार जूल ऊर्जा थी। अब इसमें दस प्रतिशत का नियम लगेगा। तो दस प्रतिशत नियम के अनुसार जो हिरण है इसको सौ जूल ऊर्जा मिलेगी, जो भेड़िया है इसको दस जूल ऊर्जा मिलेगी, जो शेर है इसको केवल एक जूल ऊर्जा मिलेगी, बाकी जो बच जा रही है वो शेष वायुमंडल में व्यय हो जा रही है। तो इस तरह से बना देंगे। फिर कहा गया है कि ऊर्जा का पिरामिड सदैव खड़ी अवस्था में क्यों होता है? क्योंकि ऊर्जा संचित मान में नीचे से ऊपर की ओर जाती है, कम होती जाती है, इसलिए ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा होता है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है चौथा, चौथे का, का नामांकित चित्र की सहायता से लघु बीजाणुधानी की संरचना का वर्णन संक्षेप में कीजिए। देखिए लघु बीजाणुधानी की संरचना बहुत ही सरल भाषा में मैंने समझाया है, फिर भी आपको बनाकर दिखा देते हैं। देखिए जो लघु बीजाणुधानी है इस तरह से आप बना सकते हैं। वास्तव में जो लघु बीजाणुधानी होती है ये पराग कोश की अनुप्रस्थ काट ही होती है और इसमें चार परागपुट होते हैं, बीच में योजी होता है। इन परागपुटों में परागकण बनते हैं और अगर इसका इतने का डिटेल बनाया जाए, केवल इतने का, तो देखिए इस तरह से आप बना सकते हैं इसका डिटेल। थोड़ा हम इतना भाग दिखा रहे हैं। ये सबसे बाहरी लेयर हो गई इस तरह से, इसको एपिडर्मिस कहते हैं, एपिडर्मिस हो जाएगी ये। और इसके बाद थोड़ी सी लंबी सी कोशिकाएं होती हैं इस तरह से। इन लंबी सी कोशिकाओं को एंडोथीसियम कहते हैं, एंडोथीसियम कहा जाता है। और इस लंबी सी कोशिकाओं के बाद पतली पतली कोशिकाएं होती हैं, कोशिकाओं की दो तीन सी लेयर होती हैं। इन दो तीन लेयर को क्या कहते हैं, मध्य स्तर कहा जाता है, मध्य स्तर। और इसके बाद में इस तरह से थोड़ा सा लंबी कोशिकाएं और सब में केंद्रक पाए जाते हैं जिन्हें टैपिटम कहा जाता है। और टैपिटम क्या करता है कि बढ़ते हुए परागकणों को पोषण देता है। और इसके बीच में लघु बीजाणु मातृ कोशिकाएं होती हैं जिनसे लघु बीजाणु का, तो इस तरह से पूरा डिटेल बनाकर ऐसे कोशिकाएं बनाएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से वीडियो को देख सकते हैं। फिर अगला है, हर्षे व चेज ने किस प्रकार सिद्ध किया कि डीएनए आनुवांशिक पदार्थ है? हर्षे व चेज ने कैसे सिद्ध किया था कि डीएनए जो होता है वो आनुवांशिक पदार्थ होता है? तो आपको बता दें कि हर्षे व चेज ने बताया कि जो बैक्टीरिया होता है, बैक्टीरिया के ऊपर जब बैक्टीरियोफेज अटैक करता है तो ये अपना डीएनए इसमें डाल देता है, बैक्टीरियोफेज इसमें अपने डीएनए डाल देता है और फिर इसका जो डीएनए होता है वो बैक्टीरिया के अंदर गुणन करने लगता है और कई सारे गुणन करके बैक्टीरिया या डीएनए बना लेता है। तो इन्होंने बताया था कि जो प्रोटीन है उसमें स्वद्विगुणन की क्षमता नहीं होती है, लेकिन जो डीएनए होता है इसमें स्वद्विगुणन की क्षमता होती है। फिर अगला है, निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। हाथी पांव या एलिफेंटिएसिस रोग। देखिए जो हाथी पांव नामक रोग है इसे फील पांव भी कहा जाता है। फील पांव जिसमें पैर जो होते हैं वो हाथी जैसे हो जाते हैं, तो हाथी पांव इसीलिए कहा जाता है। और ये किस जंतु से होता है? तो वाउचेरेरिया चेरेरिया ब्रैंकेफ्टाई नामक जंतु से होता है। जो वाउचेरेरिया ब्रैंकेफ्टाई है एक तरीके का कृमि है, इसके द्वारा हाथी पांव नामक रोग हो जाता है। और इस कृमि को फैलाता कौन है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में? तो जो क्यूलेक्स मच्छर होता है, क्यूलेक्स पाइपियंस जो मच्छर होता है, क्यूलेक्स पाइपियंस मच्छर एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में वाउचेरेरिया ब्रैंकेफ्टाई को फैलाता है, जिससे हाथी पांव नामक रोग या एलिफेंटिएसिस रोग या फील पांव नामक रोग हो जाता है। फिर अगला है एस्केरिस्ता या एस्केरिस। जो एस्केरिस्ता है ये पेट के जो कीड़े होते हैं वास्तव में वही रोग होता है। ये कैसे फैलते हैं? तो जो लोग संदूषित पानी पी लेते हैं, संदूषित पानी से फैलता है। अगर संदूषित साग सब्जी खा लेते हैं तो संदूषित साग सब्जी से फैलता है। अगर गंदे फलों को खा लेते हैं तो उससे फैलता है, वायु से भी फैलता है और इसमें पेट में दर्द होता है। तो इन दोनों पर फुल वीडियो हमारे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग चाहें तो जाकर के चैनल से देख सकते हैं। वैसे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी दे दिया है, वहां से भी जाकर के आप देख सकते हैं। फिर अगला है, चित्र की सहायता से पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया को समझाइए, यानी पीसीआर को समझाना है। पीसीआर माने पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। ये क्या होता है? वास्तव में पीसीआर द्वारा क्या किया जाता है कि कम समय में, कम समय में डीएनए की अनेक प्रतिलिपियां तैयार की जाती हैं, अनेक प्रतिलिपियां तैयार की जाती हैं, अनेक कॉपीज तैयार की जाती हैं। बहुत ही कम समय में ये डीएनए की फोटो कॉपी कर देता है, इस तरह से कह सकते हैं। और जो पीसीआर है इसकी खोज किसने की थी? तो इसकी खोज कैरी मुलिस ने की थी। कैरी मुलिस ने पीसीआर की खोज की थी और इसमें ताप स्थिर एंजाइम का प्रयोग किया जाता है। ताप स्थिर एंजाइम का इसमें प्रयोग करते हैं। और ताप स्थिर एंजाइम कौन सा था? Taq DNA, Taq DNA polymerase, polymerase, Taq DNA polymerase enzyme की आवश्यकता होती है। और आपको बता दें कि थर्मस एक्वेटिकस बैक्टीरिया से प्राप्त किया जाता है। किससे? तो थर्मस एक्वेटिकस बैक्टीरिया से प्राप्त किया जाता है। और ये जो बैक्टीरिया है ये गर्म झरनों में मिलता है, गर्म झरनों व हाइड्रोथर्मल वेंट्स में पाया जाता है। तो पूरी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से वीडियो को देख सकते हैं। फिर अगला है अंडजनन क्या है? अंडजनन की संक्षिप्त व्याख्या कीजिए। देखिए, अगर अंडजनन को समझना चाहते हैं तो थोड़ा सा हम चित्र बनाकर आपको समझा देते हैं। जैसे ये ऊगोनियम है, ऊगोनिया है मान लीजिए, और इसके अंदर ये मटेरियल बना दिया। अब इसका डिवाइडेशन होगा तो ये दो कोशिकाओं में बट गया ऐसे करके। वैसे हमारे चैनल में इस पर फुल वीडियो अपलोडेड है, आप लोग चाहें तो वहां से जाकर के देख भी सकते हैं। बहुत ही सरल भाषा में मैंने चित्र सही समझाया है। ऐसे ही इसमें भी डिवाइडेशन हो जाएगा। वास्तव में ये जो प्रक्रिया हो रही है गुणन प्रावस्था होती है, यहां से यहां तक क्या है, गुणन प्रावस्था कहलाती है। और इसके बाद में एक को हम बता देते हैं, फॉर एग्जाम्पल इसको बता देते हैं, बाकी सब में ऐसे ही होगा। एक में बताएंगे तो इसमें अब वृद्धि प्रावस्था यहां से शुरू होगी, वृद्धि प्रावस्था यहां से शुरू होती है तो थोड़ा सा बड़ा हो जाता है कोशिका, और इसका जो केंद्रक होता है केंद्रक भी बड़ा हो जाता है, इस तरह से बन जाता है। और वृद्धि प्रावस्था में यहाँ पर एक पोलर बॉडीज बनती है और एक जो बड़ा सा फिर बन जाता है, और फिर इसमें यहाँ से भी एक पोलर बॉडी बनती है और एक बड़ा सा बन जाता है। तो इस तरह से जो अंडजनन होता है पूरी प्रक्रिया के लिए आप हमारे चैनल से वीडियो देखिए, बहुत ही सरल भाषा में समझाया है। फिर अगला है एक संकर क्रॉस का प्रयोग करते हुए प्रभाविता नियम एवं बी संयोजन नियम को समझाइए। देखिए बी संयोजन नियम कहे चाहे युग्मकों की शुद्धता का नियम कहे, ये पृथक्करण का नियम है, पृथक्करण का नियम। तो जो प्रभाविता का नियम था वास्तव में मेंडल ने इसमें लंबे पौधे लिए थे और बौने पौधे लिए थे, दोनों के बीच में क्रॉस करवाया था। क्रॉस करवाने पर इन्हें संकर लंबे पौधे प्राप्त हुए थे, तो यही प्रभाविता का नियम था। और इसके बाद बी संयोजन या पृथक्करण का नियम क्या था कि आगे इसी में इन्होंने क्या करवाया, जो संकर लंबे पौधे प्राप्त हुए इसमें स्वपरागण करवाया था, और स्वपरागण कराने के बाद में इन्हें लंबे संकर लंबे और बौने पौधों का अनुपात एक अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में प्राप्त हुआ। और ये अनुपात कैसा था? तो ये जीनोटाइप अनुपात था, जीनोटाइप। अगर फिनोटाइप अनुपात देखा जाए तो तीन अनुपात एक का था, तीन लंबे पौधे थे और एक बौना पौधा था। तो ये बी संयोजन का नियम हो जाएगा। तो यही वास्तव में पूरा क्या है, एक संकर क्रॉस होता है। फिर अगला है डेयरी तथा कुक्कुट फार्म प्रबंधन का संक्षेप में वर्णन कीजिए। देखिए ये जो क्वेश्चन है स्टार लगा हुआ है तो ये कोर्स से हटा हुआ है, तो इसको हटा देते हैं। फिर अगला है पारजीनी जंतु क्या है? पारजीनी जंतु के चार लाभ लिखिए। देखिए ऐसे जंतु जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए के माध्यम से बनाए गए हैं, रिकॉम्बिनेंट डीएनए से बनाए गए हैं। और रिकॉम्बिनेंट डीएनए क्या है? तो जब किसी दो डीएनए को जोड़कर, किन्हीं दो जीवों के डीएनए को जोड़कर एक नया डीएनए बनाया जाता है तो उसे ही रिकॉम्बिनेंट डीएनए कहा जाता है। और वो डीएनए जिस जीव में डाला जाता है उसे ही पारजीनी जंतु कहा जाता है। तो पारजीनी जंतु पर हमारे चैनल में वीडियो अपलोडेड है और बहुत ही अच्छी तरीके से आसान भाषा में समझाया है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। अगर लाभ की बात की जाए तो अधिक उन्नत किस्म के जंतु होते हैं, जैसे बकरी है या मुर्गी है तो अंडे अधिक देती है, गाय है तो दूध अधिक देती है, अगर फसल है तो अधिक उत्पादन क्षमता होती है। तो ऐसे ही सब बहुत सारे बता सकते हैं आप। फिर अगला क्वेश्चन है नस्ल या ब्रीड शब्द से आप क्या समझते हैं? तो ये पूरा क्वेश्चन स्टार लगा हुआ है, आपके कोर्स से हटा हुआ है, इसको हटा देते हैं। फिर अगला है निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ये भी स्टार लगा हुआ है तो ये भी हटा हुआ है। और फिर अगला है लसीकाभ अंग क्या है? मानव में पाए जाने वाले प्राथमिक तथा द्वितीयक लसीकाभ अंगों के एक एक उदाहरण बताइए। देखिए लसीकाभ यानी लसीका यानी लिम्फॉइड ऑर्गन, जो लिम्फॉइड ऑर्गन है उन्हें ही लसीकाभ अंग कहा जाता है। जैसे हमारे शरीर में रक्त बहता है वैसे ही हमारे शरीर में और भी नलिकाएं होती हैं जिनमें लसीका बहती है, तो उसे ही जो ऐसे उनको बहने वाले जो ऑर्गन होते हैं उसे ही लसीकाभ अंग कहा जाता है। और इसमें अगर प्राथमिक कहा गया, प्राथमिक और द्वितीयक लसीकाभ अंगों के एक एक उदाहरण लिखिए। अगर प्राथमिक अंग की बात की जाए तो इसमें अस्थि मज्जा ले लीजिए, अस्थि मज्जा यानी बोन मैरो ले लीजिए जिसमें खून बनता है। और अगर द्वितीयक की बात की जाएगी तो आप स्प्लीन ले लीजिए, स्प्लीन जिसमें संग्रह का कार्य होता है। तो इस तरह से आप बता सकते हैं। वैसे हमारे चैनल में फुल वीडियो अपलोडेड है, आप लोग चाहें तो जाकर के देख सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है बीटी जीवविष क्या है? यह जीवविष बेसिलस को क्यों नहीं मारता है? देखिए जो बीटी है, BT for Bacillus thuringiensis, Bacillus thuringiensis, thuringiensis होता है। और ये जो जीवाणु है ये मृदा में पाया जाता है, मिट्टी में पाया जाता है। और इसके प्लाज्मिड पर एक समूह होता है जिसमें एंडोटॉक्सिन, एंडोटॉक्सिन प्रोटीन बनती है। ये एंडोटॉक्सिन जैवविष का निर्माण होता है, जैवविष। और ये जो जैवविष है ये कीटों के लार्वा के प्रति प्रतिरोधी होता है, कीटों के लार्वा को मारता है, जबकि खुद इसको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाता है। इस पर फुल वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से वीडियो को देख सकते हैं। फिर अगला है, जनन को परिभाषित कीजिए, जीवों में विभिन्न प्रकार के अलैंगिक जनन की विधियों का वर्णन कीजिए। तो स्टार लगा हुआ है, ये चैप्टर से हटा हुआ है, चैप्टर ही हटा हुआ पूरा, तो कोर्स में नहीं है। फिर अगला है, अथवा मानव के नर जनन तंत्र का नामांकित चित्रों की सहायता से वर्णन कीजिए। अब देखिए नर जनन तंत्र कहा गया है, तो नर जनन तंत्र में पुरुष जनन तंत्र बनाएंगे और चित्र बना करके फिर उसका वर्णन भी करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आ सकता है पेपर में, इसलिए इसको अच्छे से तैयार कर लीजिए। हमारे चैनल में दो वीडियो इस पर अपलोडेड हैं और बहुत ही सरल भाषा में केवल चित्रों के माध्यम से समझाया गया है, जाकर के देख लीजिए, तुरंत याद हो जाएगा। इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। फिर अगला है, न्यूक्लिक अम्ल क्या है, वाटसन एवं क्रिक द्वारा प्रस्तावित डीएनए अणु की द्विकुंडली संरचना का वर्णन कीजिए। न्यूक्लिक अम्ल डीएनए और आरएनए होते हैं जो अनुवांशिक पदार्थ हैं, और वाटसन एवं क्रिक द्वारा प्रस्तावित डीएनए अणु की संरचना, ये very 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 most important question है और परीक्षा में नब्बे प्रतिशत चांस है आने के, तो इसको भी तैयार कर लीजिए और डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मैंने दे दिया है। अथवा अगर ये नहीं करते हैं तो कर सकते हैं अनुकूली विकिरण से आप क्या समझते हैं, गैलापागोस द्वीप के डार्विन फिंच तथा ऑस्ट्रेलियाई मार्सुपियल में अनुकूली विकिरण को समझाइए। तो ये डार्विन फिंच और ऑस्ट्रेलियाई मार्सुपियल पर अनुकूली विकिरण मैंने अच्छे से समझाया है, अनुकूली विकिरण की परिभाषा भी बताई है और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया, आप लोग वहां से जाकर के देख सकते हैं। फिर अंत में जो नौ नंबर क्वेश्चन है, ये दोनों ही क्वेश्चन हटे हुए हैं कोर्स से, दोनों नहीं हैं तो इनको हम भी हटा देते हैं और पूरा पेपर मैंने आपको समझा दिया है। आशा है आपको समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।